देनी होगी। नीचे आपको अपने कामकाज की इन्फॉर्मेशन और लास्ट में एडिशनल डिटेल्स में आपको अपना ई के वाई सी वेरिफिकेशन और बैंक अकाउंट की डिटेल्स। अब एक एक करके फॉर्म फिलअप करते हैं। सबसे पहले बेसिक डिटेल में आपको डालना है आपको अपना पूरा नाम, date of birth, male female, secondary email, आपका मोबाइल नंबर, इस मोबाइल नंबर के अलावा और किस शहर में रहते हो वो, और आपको इस ऐप के बारे में पता कैसे चला। इसके बाद आप मूव कर जाओगे प्रोफेशनल डिटेल्स में। यहाँ पे आपको अपनी जानकारी वो भरनी है, जैसे कि यहाँ पे बताना है आप लोगों का काम क्या है, किस कंपनी में काम करते हो, डिपार्टमेंट किस डेजिग्नेशन में हो, महीने की सैलरी सैलरी कैसे मिलता है, शहर, एक्सपेक्टेशन मंथ्स और बाकी सारी चीज़ें डाल देनी है यहाँ पे। अब लास्ट चीज़ रह जाती है एडिशनल डिटेल्स, यहाँ पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको अपना पैन कार्ड का नंबर डालना है। अगर आप लोग कॉलेज वगैरह पढ़े हो तो उसकी डिटेल्स डाल के सीधा फिनिश के बटन पे क्लिक कर देना है। फिनिश के बटन पे क्लिक करोगे, अब यहाँ पे आपको अपना लोन अमाउंट चूज़ करना है एक, एक हज़ार में, एक हज़ार रुपये से लेकर 2 लाख रुपए तक के बीच में से। और सो, नमस्कार भाइयों, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं उम्मीद करता हूं जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं सभी लोग बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे, खुश होंगे, सेफ होंगे। एंड आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है हमारे आज की इस वीडियो में। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों से बात करने वाला हूं कि अगर आप लोग भी तंग आ चुके हो बैंक के चक्कर काट काट के, या फिर आप लोगों को पैसों की काफ़ी ज़्यादा आवश्यकता है लेकिन आपको कोई भी लोन देने को तैयार नहीं है आज की डेट में, तो आप लोगों के सामने जो ये परेशानी आई है, इस परेशानी का आप लोग क्या कर सकते हो। इसको आपको देखो, समस्या का सामना तो आपको करना ही पड़ता है, लेकिन आपके पास आज की डेट में इसका सॉल्यूशन देखने के काफ़ी ज़्यादा तरीके हैं। जैसे कि आपको पता है कि जब किसी के पास पैसे नहीं होते और जिसके पास लिमिटेड जिसका सैलरी का अमाउंट है और जिसको महीने के एंड में उसकी सैलरी मिलेगी, तो ऐसे कंडीशन में इंसान लेता है लोन। लेकिन आपको पता है कि बैंक से लोन लेना उतना मुश्किल हो चुका है आज की डेट में, क्योंकि आपको हो गया एक चीज़ ये हो गई है कि लोन जो है आपको पहली चीज़ तो ये लगता है कि बैंक ही लोन देगी, दूसरी बात ये है कि उनको भी ये लगता है कि इनके पास कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है। तो काफ़ी बार ऐसा होता है कि आपके डॉक्यूमेंटेशन वगैरह को लेकर आपके लोन को रिजेक्ट कर दिया जाता है। लेकिन एक्चुअली में अगर आप लोग देखो ध्यान से तो आपके पास इतने सारे वैरायटीज़ ऑफ ऑप्शन हैं जहाँ से आप लोग ईजिली कम इंटरेस्ट रेट पे जो है लोन उठा सकते हो, जिसमें से आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऑनलाइन लोन प्लेटफॉर्म के बारे में बताऊंगा जिससे आप लोग अप टू 2 लाख रुपीज़ तक का पर्सनल लोन ले सकते हो। जी हाँ, पर्सनल लोन के बारे में शायद सभी को पता है, मुझे बताने की कोई ज़रूरत नहीं है कि इस टाइप की लोन की क्यों ज़रूरत होती है और लोन को आप लोग कब तक वापस करोगे, कितने दिनों के लिए मिलेगा वगैरह वगैरह। ये सारी बेसिक बातें हैं, सभी को पता होती है। मुद्दे की बात पे आता हूँ सीधा। तो ऑनलाइन लोन जो प्लेटफॉर्म है, आज हम इसी के यूज़ से जो है इजीली आप लोग पर्सनल लोन ले सकते हो। और यहाँ पे जो पर्सनल लोन है उसका अमाउंट मैक्सिमम 2 लाख रुपए तक का है, लेकिन यहाँ पे आपकी टोटल चीज़ें डिपेंड करती है आपकी क्रेडिट एलिजिबिलिटी पे। अगर आपकी क्रेडिट एलिजिबिलिटी काफ़ी अच्छी है तो 2 लाख से ज़्यादा तक का भी लोन मिल सकता है। बट अगर आप लोग अगर एक नए बिगिनर हो या फिर अगर आप फर्स्ट टाइम आप किसी जगह से लोन ले रहे हो तो आप लोगों के लिए 2 लाख भी इनफ है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि कौन सा ऑनलाइन लोन प्लेटफॉर्म से आप लोग लोन अप्लाई कर सकते हो अप टू 2 लाख रुपीज़ तक का। अब कोई भी लोन लोगे तो वहाँ पे डॉक्यूमेंटेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, तो पैन कार्ड, आधार कार्ड और साथ में जिस बैंक अकाउंट में आपको अपना लोन अमाउंट लेना है उस बैंक की डिटेल्स साथ में रखनी है। वीडियो के सारे स्टेप्स को फॉलो करना है अभी हाथों हाथ जैसे मैं फॉलो करते हुए चलूँगा, जिससे आप लोगों को वीडियो को समझने में ज़्यादा कोई दिक्कत, ज़्यादा कोई परेशानी ना आने पाए।
साथ ही में अगर आप लोग फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पे आए हैं, पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं, तो सबसे पहले आपको इस वीडियो को लाइक करना है। वीडियो को लाइक करना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोग इस वीडियो को लाइक नहीं करोगे तो यार मुझे कैसे पता चलेगा कि आप लोग भी हमारी इस वीडियो को देख रहे हो। सो अभी इसी वक्त हमारे इस वीडियो को लाइक करें। लाइक ही नहीं करना, आपको इस वीडियो को शेयर भी करना है। कहाँ शेयर करना है? सभी फ्रेंड्स के साथ में इस वीडियो को शेयर करो। जो भी आप लोगों के दोस्त है, पर्सनल, प्रोफेशनल, कामकाजी दोस्त, कज़न, भाई बहन, रिश्तेदार, हर जगह व्हाट्सअप, फेसबुक, हर जगह फैला दो, जहाँ भी आप लोग इस वीडियो को शेयर कर सकते हो। क्योंकि जब आप लोगों को ये वीडियो जो है सर्च करने के माध्यम से मिल गई है, तो हो सकता है कि दूसरे लोगों को आप जब हेल्प करोगे तो उनके भी प्रॉब्लम का सोल्यूशन जस्ट आपकी वजह से मिल जाए। तो ये बहुत अच्छी बात होती है, दूसरों की हेल्प करनी भी चाहिए। और साथ ही जो सब्सक्राइब बटन है इस पर आपको टैप कर देना है और चैनल को कर देना है सब्सक्राइब। चैनल को सब्सक्राइब करने का सबसे बड़ा और मेन रीज़न ये है कि जब आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लोगे तो आपको रोजाना बेसिस पे वीडियोस देखने को मिलेगी, जैसे कि आप ये बात जानते हो और आपको मिलती ही रहती है। और ये फ़ायदा भी होता है कि आप लोगों की नॉलेज में भी कहीं ना कहीं स्किल डेवलप हो पा रहा है। साथ ही में करना क्या है कि ये जो कमेंट बॉक्स है यहाँ पे आपको जाना है और यहाँ पे आपको सबसे पहले आपको अपना पूरा नाम लिखना है, आप लोग किस जगह से वीडियो देख रहे हो आपको ये लिखना है, और साथ ही आपके लोन लेने का मेन रीज़न क्या है ये नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बता देना है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो कि आप लोगों ने बेसिक करनी होगी। अब हम शुरू करते हैं हमारा मेन वीडियो। तो बता दूं ये है हमारा वीडियो जो कि आप लोग फिलहाल अपने मोबाइल स्क्रीन पर देख पा रहे हो। वीडियो के जस्ट नीचे ये होता है टाइटल। तो ये जो टाइटल है आपको सिंपली इस टाइटल पे ही क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग इस टाइटल पे क्लिक करोगे आपका डिस्क्रिप्शन बॉक्स खुल जाएगा। जैसे ही आपका आप लोगों का डिस्क्रिप्शन बॉक्स खुल जाए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में थोड़ा सा ऊपर बढ़ना है जहाँ पे आपको देखने को मिलेगी ये वेबसाइट लिंक। तो ये जो वेबसाइट लिंक देखने को मिल रही है आप लोगों को सिंपली करना क्या है कि आपको इस वेबसाइट लिंक पे क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग इस लिंक पे क्लिक करोगे आपकी लिंक जो है ऑटोमेटिक गूगल के सर्च ब्राउजर से कनेक्ट हो जाएगी और यहाँ पे आपके सामने आएगा गूगल का एक सर्च रिजल्ट जो कि आप लोग अपनी मोबाइल स्क्रीन पर देख सकते हो। तो यहाँ जो आपके सामने फर्स्ट वेबसाइट का जो सर्च रिजल्ट आया है, पहले बता दूँ ये पेज का जो सर्च रिजल्ट है ये तभी आएगा जब डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पर जाके आप लोग क्लिक करोगे। जब लिंक पर क्लिक करके आप लोग जब रिडायरेक्ट हो जाओगे तो ही आप लोगों के सामने ये जो है पेज आएगा। अब यहाँ पर जो फर्स्ट वेबसाइट आप लोगों को दिख रही है Loanpaao डॉट इन करके, आपको इसी वेबसाइट पर सिंपली क्लिक करना होगा, क्योंकि जब आप लोग इस वेबसाइट पे क्लिक करोगे, क्लिक करते ही आप लोग सीधा पहुंच जाओगे Loanpaao डॉट इन के ऑफिशियल प्लेटफॉर्म पे। और मैं आपको बता दूं कि Loanpaao डॉट इन का एक ऐसा ऑफिशियल फाइनेंशियल प्लेटफॉर्म है, ये जो वेबसाइट है ये एक ऑफिशियल फाइनेंशियल ब्लॉग वेबसाइट है जहां पे आपको दुनिया भर की जितनी भी लोन कंपनीज है वहां से आप लोग लोन कैसे अप्लाई कर सकते हो या लोन कैसे ले सकते हो उसके बारे में एक एक बारीकी से इन्फॉर्मेशन इस वेबसाइट के अंदर आपको देखने को मिल जाएगी। वेबसाइट के अंदर जैसे आप विजिट करते हो आपका पहला स्टेप भी पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाता है। अब बढ़ते हैं सेकंड स्टेप की ओर। तो मैं बता दूँ आप लोगों के फ़ोन में कोई ना कोई ब्राउजर होगा जिसको आप लोग आए दिन यूज़ करते होगे। फॉर एग्जाम्पल के लिए आपके फ़ोन में क्रोम ब्राउजर है, गूगल ब्राउजर है, इसके अलावा भी काफ़ी सारे ब्राउजर्स होते हैं जो कि हर किसी के फ़ोन में अलग अलग होते हैं। तो सिंपली आप लोग किसी अपने फ़ोन के किसी भी ब्राउजर को यूज़ कर सकते हो। करना क्या है, आपको अपने फ़ोन का सिंपली ब्राउजर ओपन करना है। जैसे ही ब्राउजर ओपन करोगे गूगल का सर्च इंटरफेस भी ऑटोमेटिक खुल जाता है, जैसे कि आप लोग भी ये बात जानते हो। जैसे आप लोगों का सर्च इंटरफेस खुल जाए, करना क्या है कि जो गूगल का सर्च बार दिख रहा है आपको इजीली इस पर टैप करना है। अब क्लिक करोगे, अब यहाँ पे जो मैं आपको वर्ड बता रहा हूँ इस वर्ड को जाके सिंपली आपको सर्च करना है जो कि है Loanpaao डॉट इन। इस वर्ड को डालना है और सिंपली कर देना है सर्च। जैसे आप लोग Loanpaao डॉट इन डाल के सर्च कर दोगे आपके सामने गूगल का सर्च रिजल्ट आ जाएगा। लेकिन इससे पहले मैं आप लोगों को दिखा देना चाहता हूँ कि मैंने यहाँ पर लिखा क्या है।
ये मैंने लिखा है Loanpaao डॉट इन, जो कि आप लोग अपनी मोबाइल स्क्रीन पर देख सकते हो। और ये जो मैंने वेबसाइट, ये जो मैंने लिखा हुआ है Loanpaao डॉट इन, ब्राउजर पे जाकर आपको भी जाके एग्जैक्ट वैसे ही सर्च करना है। ध्यान रहे आपको इस वर्ड को लिखने में किसी भी टाइप की कोई भी मिस्टेक नहीं होनी चाहिए, वरना आप लोग किसी गलत प्लेटफॉर्म पर भी जा सकते हो। तो आप लोगों को Loanpaao डॉट इन डाल देना है जैसे मैंने लिखा हुआ है। जब आप लोग इस चीज़ को सेम सर्च करोगे तो यहाँ पर आपके सामने रिजल्ट आ जाएगा, जो कि आप लोगों के मोबाइल स्क्रीन पर शो कर रही है। और यहाँ जो फर्स्ट वेबसाइट दिख रही है Loanpaao डॉट इन की, आपको इस पर ही टैप करना है। जी हाँ, आपको इस पर ही क्लिक करना है, क्योंकि जैसे ही आप लोग इस पर क्लिक करोगे, क्लिक करने के साथ ही आप सीधा पहुँच जाओगे Loanpaao डॉट इन के ऑफिशियल प्लेटफॉर्म पे। वहाँ पहुँचने के साथ ही फिर मैं आपको बताऊंगा आखिर वो कौन सा ऑनलाइन लोन एप्लीकेशन है जिसकी हेल्प से आप लोग अप टू 2 लाख रुपीज़ तक का लोन ले सकते हो। तो इसके लिए आपको इस वेबसाइट पे कर देना है क्लिक। जैसे ही आप लोग इस वेबसाइट पे क्लिक कर दोगे, आपको थोड़ा सा वेट करना है, जहाँ जो हमारी वेबसाइट है ओपन हो जाएगी Loanpaao डॉट इन की, जैसे कि आप लोग अपने मोबाइल स्क्रीन पर देख सकते हैं। वेबसाइट ओपन होने के साथ ही लेफ्ट साइड में थ्री बार्स का ऑप्शन है, आपको इस पर क्लिक करना है। इस थ्री बार्स का ऑप्शन में क्लिक करोगे तो काफ़ी सारे यहाँ पे आपको अलग अलग लोन के ऑप्शन देखने को मिलेंगे। इसमें से सिंपली एक जो है बैंक लोन का सेक्शन दिखेगा आप लोगों को, और ऊपर रहेगा ऐप लोन का सेक्शन। आपको ऐप लोन के सेक्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग ऐप लोन के सेक्शन पे क्लिक करोगे, आपका यहाँ पे जितना भी ऐप लोन का लेबल है वो सारा का सारा खुल जाएगा। और जैसे ही ये खुल जाए फिर करना क्या है, राइट साइड में एक सर्च बार है, आपको इस पर टैप करना है। और यहाँ पे जाके जो मैं आपको वर्ड बता रहा हूँ, इस वर्ड को आके सिंपली सर्च करना है आप लोगों को, जो कि है Capital Now. ठीक है, आपको इजीली इस वर्ड को टाइप करना है वेबसाइट के अंदर। और जैसे ही आप लोग Capital Now डाल के सर्च करोगे, आपके सामने आर्टिकल आ जाएगा कि Capital Now loan app से लोन कैसे ले, सेकंड वाला जो आर्टिकल है। और आपके सामने ये जो है एप्लीकेशन का लोगो भी दिख रहा होगा। तो आज हम इसी loan app के माध्यम से लोन अप्लाई करने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको इस आर्टिकल पे क्लिक करना है। आर्टिकल पे क्लिक करोगे, आर्टिकल ओपन होगा, जानकारी मिलेगी Capital Now क्या है, इस loan app से लोन कितना मिलता है, लोन कैसे अप्लाई करते हैं, और बाकी सारी डिटेल्स जो भी आपको चाहिए वो पूरी की पूरी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आपको मिल जाएगी। पूरी जानकारी को आप लोगों को ध्यान से पढ़ लेना है, जैसे ही यहाँ पे लिखा हुआ है। और जैसे आप लोग इस चीज़ को पढ़ लोगे तो नीचे आपको एक अप्लाई नाउ का बटन देखने को मिलेगा, ये वाला। आपको सिंपली इस अप्लाई नाउ के बटन पे क्लिक कर देना है, क्योंकि जैसे ही आप लोग इस अप्लाई नाउ के बटन पे क्लिक कर दोगे, क्लिक करने के साथ ही आप लोग सीधा पहुंच जाओगे Capital Now loan app के मेन होम पेज पे। एंड वहाँ पहुंचने के साथ ही फिर आपको कैसे स्टेप बाय स्टेप्स लोन को प्रोसेस करना है, कैसे अप्लाई करना है, वो सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। तो इसके लिए आपको इस अप्लाई नाउ के बटन पर कर देना है क्लिक। तो जैसे ही आप लोग अप्लाई नाउ के बटन पे इजीली क्लिक कर दोगे, आपके सामने खुल के आ जाएगा Capital Now loan app का मेन होम पेज। सबसे पहले आने के साथ यहाँ पे आपको परमिशन एग्री करना होगा, जो कि आप लोग टिक मार्क करके एग्री के बटन पे क्लिक कर दोगे तो इजीली आप जो है इस एप्लीकेशन में परमिशन दे दोगे। अब यहाँ पे इसका डेमो शुरू हो चुका है, तो इजीली आपको ऊपर से स्किप का बटन मिल रहा है, आप उस पर क्लिक करके इजीली स्किप कर सकते हो। अब यहाँ पे आपका लोन जो है वो मात्र तीन स्टेप्स में पूरा का पूरा हो जाएगा, जहाँ पे आपको सबसे पहले बेसिक प्रोफाइल देनी होगी, नीचे आपको अपने कामकाज की इन्फॉर्मेशन और लास्ट में एडिशनल डिटेल्स में आपको अपना ई के वाई सी वेरिफिकेशन और बैंक अकाउंट की डिटेल्स। अब एक एक करके फॉर्म फिलअप करते हैं। सबसे पहले बेसिक डिटेल में आपको डालना है आपको अपना पूरा नाम, date of birth, male female, secondary email, आपका मोबाइल नंबर, इस मोबाइल नंबर के अलावा और किस शहर में रहते हो वो, और आपको इस ऐप के बारे में पता कैसे चला। इसके बाद आप मूव कर जाओगे प्रोफेशनल डिटेल्स में। यहाँ पे आपको अपनी जानकारी वो भरनी है, जैसे कि यहाँ पे बताना है आप लोगों का काम क्या है, किस कंपनी में काम करते हो, डिपार्टमेंट किस डेजिग्नेशन में हो, महीने की सैलरी सैलरी कैसे मिलता है, शहर, एक्सपेक्टेशन मंथ्स और बाकी सारी चीज़ें डाल देनी है यहाँ पे।
अब लास्ट चीज़ रह जाती है एडिशनल डिटेल्स, यहाँ पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको अपना पैन कार्ड का नंबर डालना है। अगर आप लोग कॉलेज वगैरह पढ़े हो तो उसकी डिटेल्स डाल के सीधा फिनिश के बटन पे क्लिक कर देना है। फिनिश के बटन पे क्लिक करोगे, अब यहाँ पे आपको अपना लोन अमाउंट चूज़ करना है एक, एक हज़ार में, एक हज़ार रुपये से लेकर 2 लाख रुपए तक के बीच में से, और उसके, उस लोन को आपको कितने दिनों के लिए चाहिए वो भी। इसके बाद यहाँ पे आपको अपने पैन कार्ड, आधार कार्ड की फोटो खींच करके क्लिक करके आगे पीछे दोनों का नंबर सहित, और आपको अपने लाइव सेल्फी भी अपलोड कर देना है। फिर बाद में डालनी है अपनी बैंक डिटेल्स, जिस बैंक अकाउंट में आपको अपना लोन अमाउंट चाहिए, और ईजिली आपका जो लोन है capital now loan app से ईजिली अप्लाई हो चुका है। लोन अप्लाई होने के बाद जस्ट बिकॉज ये आपका एक पर्सनल लोन है तो यहाँ पे 48 आवर्स तक का टाइम लग सकता है। दो दिन तक आपको इजीली वेट करना है और दो दिन के अंदर जो है आपको इन्फॉर्मेशन भी मिल जाएगी कि आपका लोन अप्लाई हुआ है नहीं, अप्रूव हुआ नहीं, और अगर लोन अप्रूव हो चुका होगा तो आपके बैंक अकाउंट में पैसे ट्रांसफर कर दिए जाएंगे। बहुत ईजी प्रोसेस है। उम्मीद है वीडियो समझ में आई होगी। अगर आपका कोई सवाल नीचे कमेंट से पूछे, डिस्क्रिप्शन।